I am Doctor Danish Memon, Senior Consultant Physician, Noble Hospital. Hypertension, diabetes, thyroid, these are the three disorders. ये तीन ऐसी बीमारियां हैं जो बहुत ही आम देखी जाती है और लोगों को इसके बारे में खुलकर जानकारी तो है, मगर इसको सिंपल लैंग्वेज में इनको आसानी से समझना भी ज़रूरी है। जैसे कि Hypertension के बारे में जिस मैं कुछ अगर आपसे बताना चाहूँ, Hypertension, लोग समझते हैं कि Hypertension मतलब टेंशन बढ़ गया, लेकिन Hypertension मतलब टेंशन का इससे डायरेक्टली कोई कनेक्शन नहीं है। Hypertension मतलब डायरेक्टली ये जो होता है ब्लड प्रेशर के बढ़ने की वजह से, when blood pressure goes beyond normal level, उसको हम Hypertension बोलते हैं। तो Hypertension का भी लोगों में इस, इसके बारे में जानना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि हर बार ब्लड प्रेशर बढ़ने की वजह से आम लोगों में सिम्टम्स आएंगे ही ऐसा नहीं है, तकलीफ़ होंगी ही ऐसा नहीं है। Hypertension itself can be silent, ये साइलेंट हो सकता है। इसलिए हम आजकल रेकमेंड करते हैं, हम फिजिशियंस आजकल रेकमेंड करते हैं कि एक बार आपकी उम्र 40 क्रॉस हो जाए तो भले आपको तकलीफ़ रहे ना रहे, खुद की जांच करवाना, डॉक्टरों को मिलना ज़रूरी है। ब्लड प्रेशर फैमिली में अगर हो, अपने माँ बाप को अगर हो, तो ब्लड प्रेशर के आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, जिसको हम एसेंशियल Hypertension बोलते हैं। इसके अलावा भी कुछ ब्लड प्रेशर के टाइप्स होते हैं जो लोगों में पता नहीं है, जिसको हम सेकेंडरी कॉजेज ऑफ Hypertension बोलते हैं या कॉजेज ऑफ secondary Hypertension बोलते हैं। तो जब ब्लड प्रेशर की लेवल जब इंसान में बढ़ जाती है तो उसके क्या कारण है, कारणों को जानना भी ज़रूरी है और उसका इलाज करना भी ज़रूरी है। Hypertension ये सिर्फ सिम्टम्स पैदा करता है ऐसा नहीं है, Hypertension खामोश भी हो सकता है। और इसके कॉमन जो सिम्टम्स जाने जाते हैं वो होता है कि किसी को चक्कर आना या किसी का सरदर्द होना। सिर्फ एक सरदर्द भी किसी इंसान में अगर परसिस्टेंट अगर हेडेक हो, वो भी एक डायग्नोसिस में मदद कर सकता है, जिस जिसमें हम बोल सकते हैं कि पेशेंट को ब्लड प्रेशर है और ऐसे पेशेंट में ब्लड प्रेशर मेजरमेंट का इम्पोर्टेंस है। तो ब्लड प्रेशर के बारे में जानना, उसकी वजह को जानना उतना ही ज़रूरी है जितना कि उसके इलाज को जानना ज़रूरी है। और इसके बारे में मैं आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन दे सकता हूँ अगर आप मुझे आकर नोबल हॉस्पिटल में मिलते हैं। Thank you.